Hi friends, welcome back to my YouTube channel गांव की गोरी में। कैसे हैं आप सब? मैं अच्छी हूँ और I hope कि आप लोग भी अच्छे ही होंगे। तो दोस्तों गुड मॉर्निंग सबको। और क्या कर रहे हैं आप सब और आप लोग तरफ का मौसम कैसा है? और इधर दोस्तों अब तो गांव तरफ थोड़ा थोड़ा ठंडा शुरू हो गया है क्योंकि दीपावली आ रहा है। दीपावली तक तो ठंडा शुरू हो ही जाता है। और दोस्तों थोड़ा थोड़ा सुबह सुबह ठंडा लगने लग जाता है। मैं तो चूल्हा के पास बैठती हूँ और उठती ही नहीं हूँ, बहुत लेट से बर्तन धोती हूँ। तो दोस्तों मेरा घर का सारा काम हो गया है। तो दोस्तों अभी मैं जा रही हूँ मिट्टी ढोने क्योंकि दीपावली आ रहा है तो घर छापना पड़ेगा क्योंकि मैं थी नहीं घर पे तो मेरा पूरा घर पूरा मिट्टी उचड़ गया है तो छापना पड़ेगा, मिट्टी से ही छापेंगे। और मैं अकेली ही पूरा घर को करती हूँ। तो इस बार मेरी दीदी की बेटी आ रही है तो आज मैं मिट्टी ढो लेती हूँ। और इधर मेरी माँ बना रही है सब्जी। और दोस्तों हम लोग का इस बार दीपावली में पूजा करने तो नहीं बनेगा। हम लोग सोहराई बोलते हैं, उसमें जो गाय बैलों का पूजा किया जाता है, तो इस बार हम लोग नहीं बनेगा क्योंकि वो लड़के लोग पूजा करते हैं और बाबा है नहीं मेरे, तो पूजा नहीं होगा। लेकिन हम लोग दिया ज़रूर जलाएंगे। तो घर को पहले करते हैं, लेकिन नहीं हो पाएगा मुझे लगता है दीपावली तक मैं घर को नहीं छाप पाऊँगी। पर क्रिसमस भी तो आ रहा है ना, और क्रिसमस में भी शायद मैं बिजी रहूँगी, इधर उधर जाऊँ घूमने फिरने। और मैं अकेली हूँ और माँ है लेकिन माँ नहीं सकती है, तो उतना मैं नहीं बोलती हूँ। घर की साफ़ सफाई के लिए मैं खुद ही करूँगी और इसलिए मैं अभी मुझे समय मिला है तो कर, कर लेती हूँ घर की साफ़ सफाई जो भी है करना, क्योंकि मेरी पढ़ाई भी शुरू हो जाएगी तो भी मुझे टाइम नहीं मिलेगा सब चीज़ मेंटेन करना, इसलिए घर की साफ़ सफाई तो करना ही पड़ेगा मुझे और मुझे ही करना है, कौन करेगा, मैं ही हूँ तो। तो दोस्तों मैं जा रही हूँ अब मिट्टी लाने के लिए। और ये देखिए कितना काम का है और सब मेरा मजाक उड़ा रहे थे। तो ये रहा चाची का छोटा वाला परात और मैं बड़ा वाला परात में मैं नहीं सकूँगी उठाने क्योंकि मुझे उठाने के लिए कोई नहीं है। तो दोस्तों मैं ये परात और कुदाली ले ली हूँ और मैं जा रही हूँ मिट्टी लाने। और वहीं का मिट्टी, लाल वाला मिट्टी ही दीवार के लिए ला रही हूँ। ज़मीन के लिए तो दोन का मिट्टी लाना पड़ेगा, पर दोन में अभी धान लगा हुआ है और वैसा अभी कुछ भी हमको दोन का मिट्टी नहीं मिल रहा है। और दीवार के लिए तो वही लाल मिट्टी से हो जाएगा, तो वही लाल मिट्टी लेके आऊँगी। तो दोस्तों मैं पहुंच चुकी हूँ। और तो यहाँ ये देखिए लाल मिट्टी है और यहीं से पूरे गांव वाले ले जाते हैं अपना दीवार उवाल छापने के लिए, यहाँ का मिट्टी ही यूज करते हैं। तो मैं भी यहीं का मिट्टी ले जाऊंगी दोस्तों। और ये कुदाली परात से चलिए कोड़ते हैं। तो दोस्तों मेरा फ़ोन भी पकड़ने के लिए अभी कोई बच्चा भी यहाँ नहीं दिख रहा है और कोई भी नहीं है, मैं अकेले ही हूँ। बहुत मैनेज करना पड़ता है दोस्तों वीडियो बनाने के लिए। हर ब्लॉगर के पीछे कोई एक कैमरामैन रहता है, लेकिन मेरे लिए कोई भी नहीं है। मैं अकेले ही सब चीज़ मैनेज करती हूँ। वीडियो एडिट करना, वीडियो बनाना, सारा चीज़ मैं खुद से करती हूँ, कोई भी नहीं है। और दोस्तों तो दोस्तों मैं कोड़ती हूँ, आप लोग को दिखा तो नहीं सकती, पर <laughs> मुझे आता है। सारा काम तो नहीं, लेकिन हाँ आता है, प्राय प्राय आता है। और धीरे धीरे मैं सीख भी जाऊँगी बहुत कुछ, जैसे उस दिन नेठो बनाना नहीं आया तो पर बहुत कुछ आता है काम करने, बहुत कुछ नहीं भी आता है। तो दोस्तों मैं कोड़ती हूँ और मैं घर ले जाती हूँ। तो ये देखिए दोस्तों मैं भर ली हूँ मिट्टी, अब इसको ढोती हूँ। तो दोस्तों मैं मिट्टी ढो ली हूँ और मिलती हूँ मैं आप लोग से दोस्तों, जल्दी जल्दी मिट्टी ढोती हूँ उसके बाद में। और मैं ढोने कोई उठा देता तो थोड़ा और सक जाती जैसे लग रहा है, पर कौन उठा देगा ना, खुद से तो मैं उठाया भी नहीं जाता। बड़ा वाला परात से एक परात में सक जाती हूँ ढोने पर, कौन उठा देगा, माँ तो खाना बना रही है। तो दोस्तों कोई बात नहीं, मैं खुद से ही ढोती हूँ, उसके बाद में मिलती हूँ मैं आप लोग सबके। तो दोस्तों मिट्टी मैं यहाँ पर गिराऊंगी, यहाँ पर मिट्टी मैं जमा करूँगी। तो ये देखिए दोस्तों मैं इतना मिट्टी ढोई हूँ। अब दोस्तों मिट्टी को थोड़ा फैलाते हैं ये। तो दोस्तों ये इस तरह से मैं मिट्टी को कर दी हूँ। ये देखिए यहाँ पर मैं गड्ढा बना दी हूँ, यहाँ पर यहाँ मैं पानी डाल सकती हूँ अब इसमें। तो दोस्तों मिट्टी तो मैं लेके आ गई, अब एक बार चूहा जाके आती हूँ, हाथ पैर भी धोना है और पानी भी ले लेके आती हूँ ये इसमें डालने के लिए। और ये जो है चाची का परात है तो इसको भी धोना पड़ेगा। उमा सुतीन तना हिजो तना। तो दोस्तों मैं चूहा जा रही हूँ और ये बाल्टी में मैं एक बाल्टी पानी लाऊंगी, वहाँ मिट्टी में डाल दूँगी। और मिट्टी अगर नहीं होगा तो मैं फिर से ढोऊंगी, लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए इतना ही ढो रही हूँ क्योंकि मुझे और भी काम है।
तो दोस्तों मैं चुआ आ गई हूँ।
और मैं धोआ ली हाथ पैर और वो पानी भी मैं भर ली और इधर टब भी मैं धो ली। अब दोस्तों मैं जाती हूँ घर और ये देखिए कितना सुंदर व्यू दिख रहा है ना, ये धान जो है पूरा उलट पुलट सूख गया है, बहुत ज़्यादा धान हुआ है ना तो ऐसे खड़ा नहीं हो पा रहा है, तो इधर उलट पलट और हवा की वजह से भी। और अभी मस्त आ रहा है, पूरा धूप है आज। मैं आप लोग को बोली थी कि मेरे गांव तरफ धूप भेजिए, पानी की वजह से हम लोग का गोड़ा धान झुरा रहा है, तो शायद आप लोग दुआ किए होंगे ना, तो धूप आया है आज, बहुत तेज़ धूप और बहुत अच्छा लग रहा है। तो दोस्तों जाती हूँ पहले तो ये पानी लेके घर, उसके बाद घर में मैं आप लोग से मिलती हूँ। तो दोस्तों पानी लेके आ चुकी हूँ और ये पानी को अब डालते हैं। तो दोस्तों ये मिट्टी मैं भिंगा चुकी हूँ और नेक्स्ट प्रोसेस क्या होता है ये मैं नेक्स्ट व्लॉग में बताऊंगी। और ये देखिए ऐसे दीवार मेरा टूट गया है, अंदर साइड भी एक दो जगह हो गया है, वहीं सबको दोस्तों छाबना है। और अभी ये मिट्टी भींगेगा और इसको छोड़ देते हैं ऐसे ही। और अभी तो मैं फ़िलहाल खाना खाने जाती हूँ दोस्तों।
और खाना खा के मुझे आज धान काटने जाना पड़ेगा हम ही लोग का टाण का, क्योंकि झुरा रहा है दोस्तों, आज धूप है तो हम लोग धान काट लेते हैं। तो दोस्तों मैं खाना खा ली हूँ और अभी मैं जा रही हूँ धान काटने और ये रहा मेरा हसुआ, हम लोग का ख़त्म ही नहीं हो रहा है दोस्तों। और आप लोग अगर फ्री हैं तो प्लीज़ आइए, हम लोग का धान काट दीजिए, क्योंकि झुरा रहा है दोस्तों तो हेल्प कीजिए हम लोग का थोड़ा। और दोस्तों धान काटने के बदले में हम लोग तो हनिया पिलाते हैं दोस्तों, आइएगा। हम लोग का घर में तो हनिया बनता है और हनिया पिलाएँगे, देसी राइस बियर बोलते हैं ना, राइस बियर खाना मिलेगा। तो दोस्तों अगर आप लोग फ्री हैं तो प्लीज़ हम लोग का धान काटने आइए, मैं आप लोग को इनवाइट कर रही हूँ धान काटने के लिए। और धान तो काट रहे हैं, बोने के लिए भी आइए, क्योंकि कितना ढोऊँगी मैं अकेले, और मेरे घर में काम करने वाले लोग भी कम हैं, तो हम लोग का ख़त्म ही नहीं हो रहा है। तो दोस्तों मिलती हूँ मैं आप लोग से धान के टाण पे पहुँचने के बाद में। तो दोस्तों मैं टाण में पहुँच गई हूँ हम लोग के गोड़ा धान वाला, और ये इधर देखिए इतना गोड़ा है। ये देखिए दोस्तों ये एक टाण है, यहाँ से इधर से ऐसे वहाँ तक है, और ये ऊपर वाला टाण भी वहाँ बीच में आर है दोस्तों, और ऊपर वाला टाण में भी है। तो दोस्तों काटती हूँ मैं ये धान और उसके बाद में मिलती हूँ मैं आप लोग से धान काट के, क्योंकि अभी तो मेरा फ़ोन पकड़ने के लिए भी नहीं है और यहाँ फ़ोन रखने के लिए भी कुछ भी नहीं है, और इधर साइड में ये झुंड वगैरह है और यहाँ कहाँ फ़ोन अटकाऊंगी ना, मैं स्टैंड लेके नहीं आई हूँ। और ये धान काटने समय क्या स्टैंड लाना, कोई अगर बच्चा होता तो मैं उससे फ़ोन पकड़वाती, पर कोई बात नहीं, आप लोग देखी हैं मेरा धान काटना। और ज़्यादा बात ना करते हुए मैं काटती हूँ, क्योंकि बोलेंगे नहीं तो घर वाले कि दिन भर फ़ोन में खेलते रहती है और काम धंधा कुछ करती नहीं है ऐसे। तो दोस्तों मैं धान काटती हूँ, उसके बाद लास्ट में मैं आप लोग से मिलूँगी कि ये टाण ख़त्म होता है कि नहीं, और ऊपर एक टाण है वो ख़त्म होता है कि नहीं। ओके तो दोस्तों अभी बज रहा है पाँच, ये देखिए पाँच बज के चार मिनट, और अभी मैं धान काट के ये ख़त्म की हूँ। एक ही टाण में ख़त्म करने सकी दोस्तों। और इधर वाला ये टाण आप लोग देख सकते हैं, इसमें धान है ही, उसको शुरू भी नहीं की हूँ। और आज जो है चाची उड़द पीट रही है, तो आई थी मेरे लिए सिर्फ पानी ला रखी और फिर चली गई दोस्तों। और दोस्तों आज मुझे अकेले ही काटना पड़ा और मैं दोपहर में खाना भी खाने नहीं गई थी तो, और मुझे बहुत ज़ोर से भूख भी लग रही है और पानी भी प्यास लग रहा है दोस्तों। तो जाती हूँ दोस्तों घर, अब शाम होने को है और मैं आप लोग को बैक कैमरा से दिखाती हूँ। ये देखिए दोस्तों वहाँ से काटते हुए आई हूँ ये वहाँ तक। तो दोस्तों जाती हूँ मैं घर, अब शाम होने को है और मुझे बहुत ज़ोर से भूख भी लग रही है, बहुत ज़ोर से प्यास भी लग रही है। तो दोस्तों मैं आप लोग से घर पहुंच के मिलती हूँ। तो दोस्तों मैं घर पहुंच चुकी हूँ, तो जल्दी से हाथ पैर धोती हूँ, उसके बाद खाना खाती हूँ दोस्तों, मेरे से भूख ही नहीं बर्दाश्त हो रहा है। तो दोस्तों मिलती हूँ मैं आप लोग से खाना खा के। तो दोस्तों मेरा डिनर हो गया, अभी कितना बज रहा है, साढ़े पाँच। तो दोस्तों साढ़े पाँच ही बजा है, लेकिन मेरा डिनर हो गया। अब रात में नहीं खाऊंगी, पेट भर के खा ली, भूखी थी मैं, बहुत भूखड़ हूँ। तो दोस्तों अभी मैं जाती हूँ कुआं फिर मैं मिलती हूँ आप लोग से। वो दोस्तों मैं पानी लेके आ चुकी हूँ और खाना तो मैं पहले ही खा चुकी हूँ। और दोस्तों अभी छः चौंतीस हो रहा है दोस्तों और इतना जल्दी हम लोग सोने जा रहे हैं और माँ तो सो चुकी है। मैं भी जाती हूँ दोस्तों सोने। दोस्तों यहाँ पर एक फोल्डिंग है, इसमें जो है माँ सो चुकी। दोस्तों यहाँ पर मैं सोती हूँ, मैं ज़मीन में सोती हूँ दोस्तों और इधर मेरे बुक्स वगैरह ज़मीन पे पड़े हुए हैं। तो दोस्तों जाती हूँ अब मैं सोने और मैं ज़मीन पे सोती हूँ दोस्तों और माँ फोल्डिंग में सोती है। और मुझे ज़मीन में भी अच्छा नींद आ जाता है और मुझे आदत है ज़मीन में ऐसे सोने का। और हम लोग के घर में वो वाला पटिया हम लोग के घर पे नहीं है, वो चूहा काट के ख़त्म कर लिया। तो अभी फ़िलहाल मैं चटाई बिछाती हूँ और उसके ऊपर लेदरा बिछा के और सो जाती हूँ। तो दोस्तों मुझे ज़मीन में भी सुकून से नींद आ जाता है, बहुत अच्छा लगता है। और मेरा घर पूरा मिट्टी का है, तब भी मुझे बहुत अच्छा लगता है हमको अपना घर में। बहुत अच्छा नींद भी हमको बहुत आता है और बहुत सुकून मिलता है हमको अपने घर पे। तो दोस्तों आज का ब्लॉग मैं यहीं एंड करती हूँ और सुबह मुझे जल्दी उठना भी है तो इसलिए ये वीडियो यहीं एंड करती हूँ। और, और आज मैं बहुत थकी हुई भी हूँ तो मुझे नींद आ रहा है। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। I hope कि आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगे और दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ वो आप लोग तक पहुँच सके। तब तक के लिए bye bye and take care and love you all. And हाँ प्लीज़ दोस्तों अपने फैमिली का भी ख्याल रखिएगा, ओके? तो बाय दोस्तों।